हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC channel में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले Reliance Industry से रिलेटेड जो लेटेस्ट न्यूज़ हम लोग को देखने को मिल रही है, सुनने को मिल रही है saudi aramco के डील से रिलेटेड, तो वही हम लोगों को यहाँ पे जानना है। और ये Reliance Industry के लिए ज़रूर हम लोग कह सकते हैं एक छोटा मोटा धक्का हो सकता है, बट अभी तक जैसे मैंने कहा कि न्यूज़ क्या है वो पहले पता कर लेंगे, क्या ये ऑफिशियली न्यूज़ है या फिर किसी रिपोर्ट के द्वारा आ चुकी है और उसका इम्पैक्ट क्या रहेगा, ये भी जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा SMKC इस चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो आप चाहो तो इसको सब्सक्राइब करके रख सकते हो, साइड में जो बेल आइकन है उसके ऊपर भी प्रेस करके रख लेना, तो ऐसे लेटेस्ट वीडियो आप लोगों को डेली बेसिस के ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते रहेंगे। आज के दिन की बात करें तो आप लोग देख सकते हो 4 वीडियोज़ यहाँ पे अपलोड हो चुके हैं। इन चारों वीडियो की लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहाँ पर भी आप चेकआउट इन्हें कर सकते हो। और दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को ज़रूर thanks भी कहना चाहूँगा आपके विशेष के लिए। इस चैनल को 2 साल कंप्लीट हुए, बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों का प्यार ऐसा ही कंटिन्यू रहेगा, सपोर्ट कंटिन्यू रहेगा, तो हम लोग और सारे रिटेल निवेशकों के भीतर Stock MARKET से रिलेटेड अवेयरनेस ऐसे ही फैलाते रहेंगे। सो इसके लिए भी दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। सो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल वीडियो के ऊपर, इसको कंटिन्यू करेंगे। Reliance Industry के बारे में न्यूज़ सामने आ रही है, तो सबसे पहले आज के दिन का परफॉर्मेंस 1850 के नीचे देखने को मिल रहा है, 0.11% की गिरावट, 0.11% की गिरावट आप ऐसे भी बोल सकते हो। बिल्कुल फ्लैट रहा स्टॉक, कोई ज़्यादा मूवमेंट हम लोगों को देखने को नहीं मिला है। सो ये न्यूज़ है डेफिनेटली ड्यूरिंग the market नहीं, अभी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड जैसे मैंने कहा कि न्यूज़ आती है तो दो चीज़ें होती है, आइदर वो ऑफिशियल न्यूज़ रहती है या फिर रिपोर्ट के द्वारा या फिर सोर्सेज के द्वारा न्यूज़ आती है। सो इन सारी चीज़ों को हम लोगों ने यहाँ पे डीपली समझ लेना चाहिए। जो ऑफिशियल न्यूज़ रहती है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्ट करती है स्टॉक के ऊपर, बट जो रिसोर्सेस और सोर्सेस के द्वारा जो न्यूज़ आती है वो डायरेक्टली ऐसा नहीं हम लोग कह सकते कि फेक है करके, वो डिपेंड करता है कि कौन से रिपोर्टर ने ये न्यूज़ सामने लाई है, कौन सा सोर्स है जिसके बदौलत ये न्यूज़ सामने आई है, तो हम लोगों को ज़रूर उस स्टॉक के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ते हुए देखने को मिलता है। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते और उस न्यूज़ के ऊपर आ जाते तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लाइव मिंट इस ई पेपर के ऊपर हम लोग आ चुके हैं, इसी से जरिए हम लोग ये सारी बातें पढ़ेंगे। हालांकि ये न्यूज़ इनकी भी नहीं है, इन्होंने भी दूसरे के यहाँ से ली है। तो हम लोग पढ़ेंगे Reliance Industry की जो $15 बिलियन का जो स्टेक सेल है वो डील है saudi aramco से रिलेटेड, वो हम लोग को स्टॉल्ड होते हुए देखने को मिल रही है। एंड रिपोर्ट के जरिए ये न्यूज़ हम लोग को देखने को और सुनने को मिल रही है। इसका अर्थ क्या है दोस्तों, स्टॉल्ड मतलब रुकावट, यहाँ पे रुक चुकी है, डिले हो चुकी है, यहाँ पे थम चुकी है। और आप सभी लोगों को इसके बारे में डिटेल पता होना चाहिए, वो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ। सो सबसे पहली बात आप लोग देख सकते हैं कि सोर्सेस रिसोर्सेस के द्वारा, रिपोर्टर्स के द्वारा ये न्यूज़ सामने आ रही है। सो ये सच है या नहीं इसके ऊपर बाद में पता चलेगा, बट सबसे पहले हम लोग इसको कवर कर लेते हैं। तो आप लोगों को पता है Reliance Industry ने यहाँ पे ऑयल टू केमिकल O2C जो बिजनेस है saudi aramco के साथ, आप सभी लोगों को पता है जो डीलिंग थी 20% तक का स्टेक यहाँ पे सेल होगा एंड $15 बिलियन इतना ज़बरदस्त अमाउंट कलेक्ट करने की जो बात की थी वो हम लोग को रुकावट मतलब रुकते हुए देखने को मिल रहा है। उसके पीछे की जो वजह है वैल्यूएशन। यस दोस्तों, वैल्यूएशन की वजह से ये डील हम लोग को रुकते हुए देखने को मिल रही है। और ये बात किसी एक ने फाइंड नहीं की, आप देख सकते हैं चार सोर्सेस के द्वारा ये सारी बातें उन्होंने निकाली है। हर एक सोर्सेस अपना अपना राय बता रही है, बट सारी लोगों की अगर हम लोग बात जोड़ के देखें तो एक ही यहाँ पे देखने को मिल रही है कि वैल्यूएशन से रिलेटेड शायद से saudi aramco यहाँ पे कुछ ना कुछ आपत्ति ज़रूर दिखाई गई। एंड ये बिल्कुल कॉमन सेंस है। मैंने आप लोगों को ये भी बता दिया था कि जो mukesh ambani ने जो रीज़न दिया था आप सभी लोगों को पता है कोविड के चलते ये सारा चीज़ें डिले हो रहा है, वो उन्होंने यहाँ पे बता दिया था। पर तभी मैंने आप लोगों को कहा था कि जो ऑयल के प्राइजेस में हम लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली थी। एंड वो गिरावट क्यों थी? क्योंकि रशिया एंड सऊदी के बीच में जो इश्यूज क्रिएट हुए थे, ईगो प्रॉब्लम हम लोग बोलते हैं ना कि प्रोडक्शन कट नहीं करेंगे, ओवर प्रोडक्शन कर दिया तो ऑयल का प्राइस पानी से भी कम हो गया, इसके कारण ये प्रॉब्लम हो चुकी थी। मतलब पहले जो क्रूड ऑयल का जो प्राइस चलता था, अगर हम लोग बात करें ब्रेंट की, तो $70 के आसपास चलता था, जो कि अभी बीच में हम लोग को $40 के आसपास देखने को मिल रहा है पर बैरल। सो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो ओल्ड वैल्यूएशन हो ही रहेंगी वो हायर वैल्यूएशन के ऊपर रही होगी, क्योंकि तभी तो कोविड नहीं था, बहुत पुरानी बात है, पिछले AGM में ये बात हुई थी। सो तभी तो क्रूड ऑयल बहुत ज़बरदस्त चल रहा था। एंड अभी अगर हम लोग बात करें तो लगभग 50% ही आप लोग कह सकते हैं, अप्रॉक्सीमेटली 50 to 55% हम लोगों को ये गिरते हुए देखने को मिला है। सो saudi aramco ज़रूर इसी से रिलेटेड आपत्ति जताएगी, ये भी मैंने आप लोगों को कहा था, और यही चीज़ अभी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो, बहुत ही आसानी से आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आ जाएगी अभी, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है ये जो आपत्ति रहेगी वो अरामको ऑब्वियसली वही यहाँ पे रेस करेगी। एंड देख सकते हैं आप लोग, Aramco wants India's Reliance to review its price for O2C business, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है ग्लोबल वैल्यूएशन है वो ऑयल असेट के has tumbled due to the falling demand for the crude, and ये भी बात सोर्सेज से हम लोगों को देखने को मिली है। सो अरामको ने यही बताया कि वापस Reliance Industry ने जो प्राइस है वो यहाँ पे क्या करना चाहिए, वापस रिव्यू कर लेना चाहिए, क्योंकि पहले जब हुआ होगा कॉन्ट्रैक्ट फॉर एन एग्जांपल $70 के आसपास चल रहा था एक बैरल एंड अभी 40 के आसपास है। सो बहुत ज़्यादा अमाउंट यहाँ पे saudi aramco को यहाँ पे पे करना पड़ सकता है, मतलब या फिर उनको मॉनेटरी लॉस होगा या फिर असेट का लॉस होगा। सो लॉस अगर होगा तो वो saudi aramco की होगा, रिलायंस को इतना ज़्यादा इससे इंपैक्ट हम लोग को देखने को नहीं मिलने वाला है, क्योंकि स्टेक सेल के लिए जो प्राइस प्री डिटरमाइन किया होगा उसमें saudi aramco ज़रूर यहाँ पे राज़ी नहीं होगा। और इसीलिए जो सेकंड सोर्सेस है उन्होंने भी बताया कि अरामको ये डिमांड कर रहा है कि रिलायंस ने जो वैल्यूएशन है उसको रीविजिट करना चाहिए, रीचेक करना चाहिए, क्योंकि अभी वो रीचेक करेंगे तो ऑब्वियसली सारी बातें हम लोग को यहाँ पे सामने देखने को मिल जाएगी। हालांकि आप सभी लोगों को पता है mukesh ambani ने वेनसडे को बोल दिया था कि ये डिले इसीलिए हो रहा है क्योंकि अनफोर्सिन सर्कमस्टेंसेस यहाँ पे क्रिएट हुए थे एंड कोविड-19 की सिचुएशन भी उन्होंने यहाँ पे बता दी थी, जो कि इतना ठोस रीज़न नहीं है।
रीज़न क्या है वो ऑलरेडी मैंने बता दिया कि ऑयल के प्राइसेस में इतना ज़बरदस्त गिरावट होते हुए देखने को मिला एंड आज भी ऑयल के प्राइसेस कंपैरेटिवली बहुत ही कम है, मतलब आधे ही दाम पे चल रहे हैं, आप लोग ऐसा पकड़ के चल सकते हो। सो ये डील का होना ऑब्वियसली saudi aramco के लिए बहुत ही घाटे का सौदा साबित हो सकती है। सो दोस्तों ये सारी बातें ऑब्वियसली सोर्सेस एंड रिपोर्टर्स के द्वारा थी, अभी ये सच है या नहीं है हम लोगों को नहीं पता है, बट येस राउटर्स जब भी ये सारी चीज़ें सामने लाता है तो हम लोग कह सकते हैं कि कुछ ना कुछ इसमें तथ्य तो रहता ही है। हालांकि सच है या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा, बट अगर कॉमन सेंस की भी अगर बात लगा दे तो आप सभी लोगों को पता है ये डील डिले ही होने वाली थी, क्योंकि कोई भी अपना घाटा तो करने वाला है नहीं। एंड अगर मैं बहुत ही स्ट्रिक्ट लैंग्वेज में थोड़ा सा बोल दूँ, जो कि गलत रहेगा ऑब्वियसली पहले ही टिप्पणी करना, तो शायद से ये डील कैंसिल भी हो सकती है, शायद से, क्योंकि ऑयल के प्राइसेस इतने आसानी से नॉर्मलाइज होने के लिए बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा। सो ऑयल के प्राइसेस जब तक पूरी तरीके से नॉर्मलाइज नहीं होते तब तक तो ये डील बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लगती है। अगर हो गई तो रिलायंस के लिए अच्छी बात है, हमारे लिए अच्छी बात है, क्योंकि मैं खुद रिलायंस का बहुत बड़ा शेयर होल्डर हूँ। बट अगर न्यूट्रल रह के अगर मैं बात करूँ तो शायद से ये डील बहुत ज़्यादा मुश्किल में हम लोगों को अभी भी देखने को मिल रही है। सो इससे जो इम्पैक्ट गिरेगा वो Reliance Industry के शेयर प्राइस के ऊपर कितना गिरेगा, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है जो 42nd AGM हुई थी, लास्ट AGM, जिसमें रिलायंस ने बताया था कि जो अरामको के साथ वो ये स्टेक सेल करने वाले $15 बिलियन की जो डील है उससे वो क्या करने वाले थे, वो उनकी जो कंपनी Reliance Industry उसके ऊपर जो कर्जा है उसको हटाने वाले थे, कम करने वाले थे। सो ये जो प्लान था वो हम लोगों को Reliance Industry का देखने को मिला था। बट अभी उस डील का ना होने पे क्या Reliance Industry के ऊपर बड़ा इंपैक्ट गिरेगा? सो इतना बड़ा तो नहीं गिरेगा जितना हम लोगों को पहले देखने को मिल सकता था, क्योंकि reliance jio आप सभी लोगों को पता है उन्होंने बहुत ज़्यादा 12 से 13 इन्वेस्टर यहाँ पे कलेक्ट कर लिए एंड इसके जरिए जो पैसा यहाँ पे आ चुका है जिसके बदौलत हम लोग कह सकते हैं Reliance Industry अब नेट डेट फ्री बन चुकी है। और यही चीज़ हम लोग को नेक्स्ट पैराग्राफ में देखने को मिल रही है, पढ़ने को मिल रही है कि जो रिलायंस है उन्होंने जो अपना इन्वेस्टमेंट सिक्योर्ड यहाँ पे कर लिया है, क्योंकि फेसबुक है, इंटेल है, क्वालकॉम जैसी कंपनी, KKR जैसी कंपनी, फेसबुक के साथ साथ आप सभी लोगों को पता है गूगल भी है जिन्होंने 7.7% का स्टेक यहाँ पे खरीद लिया है। इनको अगर हम लोग जोड़ ले तो रिलायंस के ऊपर जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वो हम लोग कह सकते हैं वो हट चुकी है, क्योंकि नेट डेट फ्री वो यहाँ पे बन चुकी है। बहुत सारे लोग ये भी पूछते हैं मुझे कि डेट फ्री और नेट डेट फ्री में फ़र्क क्या है। कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि नेट डेट फ्री मतलब उनके पास इतना पैसा आ गया है, इतना असेट आ गया है कि आराम से वो चाहे तभी इस कंपनी को डेट फ्री कर पाएंगे, बट हकीकत में वो यहाँ पे अभी तक डेट फ्री यहाँ पे नहीं कर रहे। सो इसको ही हम लोग नेट डेट फ्री कहते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे पता कर सकते हो। मतलब अगर आप Reliance Industry की बैलेंस शीट भी देखोगे तो अभी भी आप लोगों को वहाँ पे कर्जा देखने को मिलेगा, बट कंपनी के पास इतना सफिशिएंट अभी कैश आ चुका है, असेट्स आ चुके हैं कि वो उनको रीपे करके आराम से अपने कर्जे को यहाँ पे जीरो कर सकते हैं। और आप सभी लोग पता है कंपनी बड़ी है, मैनेजमेंट बड़ा है, तो ऑब्वियसली बहुत सारे लोग इसके ऊपर बिलीव भी कर लेते हैं। सो ये डील अगर नहीं होती है फॉर एन एग्जाम्पल, तो Reliance Industry के ऊपर लॉन्ग टर्म के हिसाब से इतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं गिरेगा। शॉर्ट टर्म में ऑब्वियसली शेयर प्राइस में गिरावट होगी, जो कि हम लोगों को AGM के दिन में भी देखने को मिली थी। डील कैंसिल होना ही कभी भी अच्छी बात नहीं होती एंड स्पेसिफिकली अगर saudi aramco जैसी इतनी बड़ी कंपनी के साथ डील कैंसिल होना ये अच्छी बात नहीं रहेगी, क्योंकि आप लोगों को बताना चाहता हूँ बहुत लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप हम लोग को यहाँ पे देखने को मिले हैं Reliance Industry के, वो भी saudi aramco के साथ लगभग 2 डिकेड्स के ये रिलेशनशिप है। सो इतने आसानी से अगर ये ख़राब हो जाते हैं तो ये बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं रहेगी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो इसका इंपैक्ट लॉन्ग टर्म के लिए ज़्यादा नहीं रहेगा, क्योंकि जो मेन प्रॉब्लम थी वो Reliance Industry ने ऑलरेडी यहाँ पे सॉर्ट आउट कर दिए, पैसा ऑलरेडी यहाँ पे जितना चाहे था उतना कलेक्ट कर लिया है। बट अगर ये डील हो जाती है तो और भी हम लोगों को Reliance Industry से रिलेटेड जो कॉन्फिडेंस रहेगा वो बढ़ते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि एक बड़ी कंपनी के साथ Reliance Industry यहाँ बड़ा डील कर लेगी। सो ये मैं एक ही बात कहना चाहूँगा दोस्तों कि ये न्यूज़ है, रिपोर्टर्स के द्वारा, सोर्सेज के द्वारा सामने आ रही है, ऑफिशियली अनाउंसमेंट तो नहीं है। ऑफिशियली अनाउंसमेंट जिस दिन होगी, फॉर एन एग्जाम्पल हम लोग पकड़ के चलते हैं, अगर ये डील सफल हो जाती है तो शेयर के प्राइस में ज़बरदस्त हम लोगों को तेज़ी देखने को मिलेगी, अगर नहीं होती है तो गिरावट देखने को मिलेगी। बट दोनों चीज़ें टेम्पररी बेस के ऊपर रहने वाले हैं। सो इससे कोई कंपनी बर्बाद नहीं होगी, कंपनी ख़राब नहीं होगी, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है इनका जो बाकी का बिजनेस है, reliance retail है, jio है, इन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से कंपनी को यहाँ पे संभाल के रखा हुआ है एंड बहुत सारे लोग इसी के प्रति इन कंपनी को यहाँ पे आगे देख रहे हैं। सो न्यूज़ तो बहुत ही ज़बरदस्त थी जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। सो इसका इंपैक्ट भी क्या रहेगा वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया, तो आप लोगों ने टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इनफैक्ट अगर ये डील नहीं होती है एंड शेयर प्राइस में गिरावट आ जाती है, सो लॉन्ग टर्म निवेशक के मुताबिक आप लोगों को ये शेयर नीचे मिलने के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाते हैं। सो ये अभी हम लोगों को फ्यूचर में देखना है कि डील होगी या नहीं, इसी से रिलेटेड एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। नेक्स्ट रोड मैप कब रहेगा कि Reliance Industry को हम लोग पूछे कब, mukesh ambani को पूछे कब कि आपके डील का क्या हुआ, इसकी भी डेडलाइन हम लोगों को यहाँ पे कुछ भी नहीं पता है। सो ये सबसे बड़ा ये क्वेश्चन मार्क है, ये Reliance Industry के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर डाल सकता है। सो ये इतना ही कहना चाहूँगा, जिनके पास है वो होल्ड कर सकते हैं, जो चाहते हैं प्रॉफिट बुक करके मुनाफा कमा लेना, क्योंकि हम लोगों ने बहुत ही 3 डिजिट में इसको खरीद लिया था, तो प्रॉफिट बुक वो कर सकते हैं, वो मैं हमेशा आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। बट कंपनी की बात करें तो यस, कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए अभी भी सॉलिड है, ज़बरदस्त है एंड इन्वेस्टर के हिसाब से आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि और भी लंबी निवेशकों की जो लिस्ट रहती है reliance retail में अभी हम लोगों को देखने को मिल सकती है। सो I आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, तो उनको भी ये सारी चीज़ें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in next video. तब तक के लिए बाय बाय।